जय श्री श्याम दोस्तों, स्वागत है आपका Prachin Dharm Gyaan चैनल में। इस साल अक्षय तृतीया का बहुत अधिक महत्व है, क्योंकि अक्षय तृतीया से तीन दिन पहले ही सूर्य ग्रहण होने वाला है। तो अक्षय तृतीया आने से पहले ही आपको ये पांच चीज़ें निकाल कर घर से बाहर फेंक देनी है, नहीं तो माता लक्ष्मी रुष्ट होकर आपके घर से बाहर से ही लौट जाएंगी। और इसीलिए अक्षय तृतीया से तीन दिन पहले सूर्य ग्रहण होने के कारण अक्षय तृतीया का महत्व और भी बढ़ जाता है। तो ऐसे में आपको अक्षय तृतीया की पूजा पाठ की तैयारी पहले से ही करनी होगी। और इस साल की अक्षय तृतीया 22 अप्रैल को है, क्योंकि अक्षय तृतीया के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा का विशेष विधान है। इस दिन घर में माता लक्ष्मी की आप पूरे विधि विधान से पूजा करते हैं तो घर में सुख सौहार्द और सुख संपत्ति बढ़ती है। और अक्षय तृतीया के दिन शुभ मुहूर्त में सोना, चांदी, गाड़ी, मकान, प्लाट, दुकान आदि खरीदना बहुत ही शुभ कर माना जाता है। और इसके साथ ही जिन लोगों की सगाई हो चुकी है और उनके विवाह का कोई शुभ मुहूर्त नहीं निकल रहा, तो उन लोगों को अक्षय तृतीया के दिन अबूझ मुहूर्त में शादी करनी बहुत ही शुभ होगी, क्योंकि अक्षय तृतीया अपने नाम के अनुरूप ही स्वयं सिद्ध मुहूर्त है और इसके लिए पंचांग देखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। और इन सब के साथ साथ अक्षय तृतीया के दिन गंगा स्नान, जप, तप, ध्यान और दान आदि का बहुत ही पुण्य फल मिलता है। वैसे तो वैशाख मास पूरा ही भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है, तो वैशाख मास में किए गए पुण्य कार्यों की हजार वर्षों तक तपस्या के बराबर फल मिलता है। लेकिन अक्षय तृतीया के दिन किए गए दान से आपको लाखों यज्ञों के समान पुण्य फलों की प्राप्ति होगी। वहीं अक्षय तृतीया से तीन दिन पहले सूर्य ग्रहण होने के कारण आपको कुछ काम ऐसे हैं जो पहले से ही कर लेने हैं। अगर ये काम आपने पहले से नहीं किए तो माता लक्ष्मी रुष्ट होकर आपके घर से लौट जाएंगी और आपको माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से वंचित रहना पड़ेगा। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कौन से हैं वो पांच चीज़ें जो आपको अक्षय तृतीया आने से पहले ही घर से बाहर निकाल कर फेंक देनी है। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें और वीडियो को पूरा देखिए, स्किप बिल्कुल मत करिए। और यदि आपके जीवन में भी कोई परेशानी बनी हुई है तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपनी परेशानी को अवश्य लिखें। और कई बंधुगण अपने डेट ऑफ बर्थ और अपना नाम लिखकर छोड़ देते हैं, परेशानी नहीं लिखते, तो ये ऐसे में हमें कुछ समझ नहीं आता।
अपने नाम के साथ अपनी समस्या अवश्य लिखें, तभी हम आपको कोई उपाय बता सकेंगे। तो चलिए जान लेते हैं कौन सी हैं वो पांच चीज़ें जो आपको घर से बाहर निकाल कर फेंक देनी है। तो इसके लिए आपको अक्षय तृतीया आने से पहले ही अपने घर के मंदिर, अपने घर की रसोई और पूरे घर की साफ सफाई अच्छे से कर देनी है। कहीं से भी कोई गंदगी नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि माता लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु को साफ सफाई बहुत अधिक पसंद है। जहाँ साफ सफाई होती है वहीं माता लक्ष्मी निवास करती हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये पांच चीज़ें घर से निकाल कर बिल्कुल बाहर फेंक देनी है। तो इन सब में सबसे पहले झाड़ू का नाम आता है, क्योंकि झाड़ू को माता लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। इसके लिए शास्त्रों में कई तरह के नियम भी बताए गए हैं और ऐसे में अगर आप इन नियमों का सही ढंग से पालन नहीं करेंगे तो उसके काफ़ी बुरे परिणाम भी हो सकते हैं। अगर आपके घर में कोई टूटी फूटी झाड़ू पड़ी है तो अक्षय तृतीया से पहले ही आपको उस टूटी फूटी झाड़ू को घर से निकाल कर बाहर फेंक देना है, नहीं तो माता लक्ष्मी नाराज हो जाएंगी और आपके घर से सुख समृद्धि भी चली जाएगी, जिसके कारण आपके घर में दरिद्रता आ जाएगी और आपके घर में नकारात्मकता का भी वास हो जाएगा। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं होने देना है। अक्षय तृतीया आने से पहले ही टूटी हुई झाड़ू को घर से निकालकर बाहर फेंक देना है। और अब दूसरा काम आपको ये करना है, अक्षय तृतीया आने से पहले अगर आपके घर में कोई जूते चप्पल टूटे हुए पड़े हैं तो उनको भी निकालकर घर से बाहर फेंक दीजिए। अगर आप अक्षय तृतीया से पहले ऐसा कर देते हैं तो घर से दरिद्रता दूर चली जाएगी और आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होगा। अगर हो सके तो इस दिन आप सोना चांदी या कोई अच्छी शुभ वस्तुएं खरीद लें, नहीं तो अपने सामर्थ्य के अनुसार चीज़ें खरीदें। और जिन लोगों का सोना चांदी खरीदने का सामर्थ्य नहीं है वो इन चीज़ों के बदले कोई और चीज़ें भी खरीद सकते हैं। उसके लिए हमने एक दूसरी वीडियो में पूरा विस्तार से बताया है, तो उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में डाल देंगे। उसको आप वहां जाकर पूरा विस्तार से देखकर समझ सकते हैं कि सोना चांदी के बदले आपको क्या खरीदना शुभ रहेगा। और अक्षय तृतीया के दिन अगर आप इन चीज़ों को खरीदते हैं तो माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखती हैं। और अब तीसरा काम आपको ये करना है, घर में यदि कोई टूटे फूटे बर्तन पड़े हैं तो अक्षय तृतीया आने से पहले उन टूटे फूटे बर्तनों को घर से निकाल कर बाहर फेंक दीजिए, क्योंकि टूटे फूटे बर्तनों का राहु से संबंध होता है और टूटे हुए बर्तनों से घर में नकारात्मकता आती है, इससे घर में अशांति फैलती है और ऐसे में माता लक्ष्मी भी घर से दूर चली जाती हैं। और माता लक्ष्मी का घर से दूर जाने के कारण पारिवारिक सदस्यों को आर्थिक तंगी का सामना भी करना पड़ता है। तो इन सबसे बचने के लिए आपको अक्षय तृतीया से पहले घर के टूटे हुए बर्तनों को घर से निकाल कर बाहर कर देना है। और अगर मां लक्ष्मी को घर बुलाना चाहते हैं तो अक्षय तृतीया आने से पहले ही घर में अगर कुछ अशुभ चीज़ें रखी हैं तो उनको निकाल कर घर से बाहर रख दीजिए। तो चौथा काम आपको यही करना है, जो कूड़ेदान आपके घर में रखा है उसको निकाल कर आप घर के बाहर कहीं एक जगह बना दें, वहाँ पर कूड़ेदान को रखें। और इस सब के साथ ही अगर आपके घर में मैले कपड़े रखे हैं तो अक्षय तृतीया आने से पहले ही उनको धोकर साफ कर लेना है। और रात के जूठे बर्तनों को भी मांज धोकर रात को ही साफ करके रखें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो माता लक्ष्मी नाराज हो जाएंगी और आपके ऊपर कुपित होकर आपको श्राप भी दे सकती हैं। तो इन सब से आपको अवश्य बचना चाहिए, माता को क्रोधित बिल्कुल नहीं करना है। और पांचवा काम आपको ये करना है, अगर आपके घर में कोई पौधे सूख गए हैं तो उनको निकाल कर बाहर कर दीजिए, या कोई टहनी पत्तियां सूखी हुई हैं तो उनको काट छाट कर साफ कर दीजिए, या कोई कांटेदार पौधा है तो उसको भी घर से हटा दीजिए, क्योंकि कांटेदार पौधे का संबंध राहु से होता है और राहु जहाँ होता है वहाँ माँ लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती। तो अक्षय तृतीया से पहले आपको अपने घर में हरे भरे पौधे और खुशबूदार पौधे, फूलों वाले पौधे लगाने हैं, जैसे गुलाब का पौधा, गेंदे का, चमेली का। तो ये सब पौधे माता लक्ष्मी को प्रिय होते हैं। इन सब पौधों से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तो इन सब पौधों को अक्षय तृतीया से पहले अवश्य लगाएं। और अक्षय तृतीया वाले दिन घर के मुख्य दरवाजे पर फूलों से रंगोली भी बनाएं। ऐसा करेंगे तो माता लक्ष्मी आपके घर दौड़ी चली आएंगी और आपके घर में सुख समृद्धि भी बढ़ेगी। आपके घर में कभी कोई धन की कमी नहीं होगी और आपकी आने वाली सात पुश्तों तक आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये थी कुछ विशेष जानकारी जो काम आपको अक्षय तृतीया से पहले कर लेने हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। और मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।